नवस्कार दोस्तों खरवंधी लाइब नियूज में आपका स्वागत है अपने आस पास के छेत्री की नियूज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन को दबाए साथ ही इसके सभी वीडियो को लाइक कोमेट कर ज्यादा ज्यादा सेयर किजिए डाल्टन गंज में श्री हर्मत कथा आयोजित समिती ने बाबा बागेश्वर सरकार के कारिकरम के लिए अब चैनल पूर प्रखंड के और नार गाव में आयोजन कराने का प्रस्ताव दिया है समिती के सयवजक अरुना संकर वसचिव दिना जी ने सदर अनमंडल अधिकारी को पत्र लिख कर प्रस्तावीत रेयती भूमी का असल निरिक्षड कर अनमंधी परदान करने का अगरह किया है पत्र में बताया गया है कि जिला दंडा दिकारी सव उपायुक्त पलामू के ग्यापांग 690 तिथी 24 नुवंबर 2023 में यह उलेखित किया गया है कि कोयल नदी के किनारे कारिकरम कराने से इको सिस्टम परभावित होने की संभावना थी इससे प्राकृतिक आपदा का खत्रा हो सकता है साथ ही बलुयाही मिट्टी होने के कारण पंडाल के धसने की संभावना भी व्यक्त की गई थी उपायुक्त ने अनुमती परदान करने के लिए समिती को उलेखित संस्थानों से सहमती परदान परमाण पत्र लेने का आदेश दिया है समिती के सयोजक ने बताया कि इन विभावों से सहमती प्राप्त करने में समिती को काफी समय लगने की संभावना है इसलिए समिती ने अस्थल परिवर्तित कर चैनपूर प्रखंड के ओड़नार में कारिकरम कराने पर विचार की समिती ने पत्र के साथ प्रस्तावित भूमी का ब्योरा भी सलगन कर दिया है जिससे बाबा बागश्वर सरकार के दिव दर्वार का आयोजन करने की संभावना बढ़ गई है